अबे ये क्या हो रहा है अरे ये लड़की तो अपने भाई और भाड़ी की पिटाई करने लग गई तो गाइज आज हमारी बहन का बड़े है और सुभे से वो हमको नॉन स्टॉप धोए जा रही है ये सुनते ही हमारी पूरी फैमली लगजरी गाड़ी बुक करके पहन के लिए सोना खरिदने के लिए चले गए अज हमारी बेटी का जनम दिन है और वो सोना चाहती है सोना चाहती है तो उसे घर में सुलावना रोड में लेके क्यों गुम रहे हो अरे भाई हो आगे चौक तक जाना ही कितना लोगे बस दस रुपे लोगा सर अरे भाई पांच रुपे लो ना क्योंकि तुम भी तो चलो के हमारे साथ वहां तक तो आधा भाड़ा तुमें देना दना अरे काम करते हैं मैं गाड़ी से उतर जाता आप चला के ले जाओ पर पूरा भाड़ा दे दो मेरे को अरे भाई क्यों मजाक कर रहे हो सुरू तो आपने क्या ना अंकल अरे यार चलो कोई नाम पैदल चले जाएंगे कम ओन गाइस फॉलो मी चल भाई दोड लगा चल अरे कोई तो सोना दे दो येड़ा साली का फाइनली हमारी खोज खतम होती है रंका जुएलर्स में घर वालो सुनलो मैं जादा नहीं मांगूंगी ये वाला हार दिला दो बहुत सस्ता है सिर्फ दो लाग का है नहीं तो ये दिला दो देड़ लाग का है बस मामे मुझे ये भी चाहिए बेटी अपना घर बिख जाएंगा उसमें रख अबे ऐसे कौन हार पेंता है बे मैडम ये देखिए बस तीन लाग का है ये थोड़ा और मेंगा वाला दिखाए माडम फिर ये लिजे 6 लाग का है बॉलिवर्ड की हिरोईन एस्टोरिया राई से कब भी नहीं पहनी है वाव सची भाबी मुझे ये दिला दो प्लीज सागू मेरा एकाउंड में देखो बस पांच चार पचेतर रुपे पड़े पिछले एक गंटे से हमें टाइम पास करता हुआ देख रंका ज्वालर्स वालों ने हमें फ्री में चाय पिलाने का फेसला किया मैं आज सोना लिये बिना नहीं जाऊंगी फिर हमने देखा हमारी बीबी एक अंगूठी को बड़ी गौर से देख रही थी इसका सीधा सीधा मतलब ये था कि आज हमारा जेब खाली होने वाला है खत्रे की घड़ी को भापते हुए मैंने टॉयलेट में चुपने का फेसला कर लिया लगभग दो घंटे अंदर चुपने के बाद जब मैं बाहर निकला तो देखा घरवालों ने बिल पेमेंट करके बाहर निकल रहे थे बाबी समाल के इस बेग में दो लाग का समान है चोर लुटे रे पीछे पर जाएंगे तो चिला चिला की चोरों को पता फाइनली घर लौट जाते हैं खुशी देख रहे हो लड़की की घरवालों को लाखो का चूना लगाने के बाद फिर शुरू होता है वो कार्यक्रम जिसके बिना हर बड़े अधूरा होता है जिसे कहते हैं बड़े फोटो शूट या और िधर देख इधर अरे नहीं यार कुछ तो गड़ढ़ है थोड़ा लेफ्ट कुम तो जरहें नहीं यार होटी कर ज़रा अरे नहीं मूझ तेरہ डिखती कर जरहें और नहीं है अच्छा तुम्हारे ये प्यार होलो उर संता जिस कुछ नहीं में यह बिजनेस शुरू किया है उसने बड़े प्यार से मुझे यह बेजा है सिर्फ एक ही नहीं बहुत सारे से सेट्स उसने बेजे हैं मुझे लो भावी आप भी एक रख लो आज मुझे गिप्ट देने के बजाए मेरे से गिप्ट ले रहे हो आप सरम करो मैं तो बे सरम स्ट्रेट हाँ थोड़ा थोड़ा राइट हाँ अब लग रहे हो बंदरिया बाई सही मैं यार बहुत क्यूट लग रहे है यह जूएलरिस और प्राइस भी बहुत एफड़ेवल है यह सब आप इंडिया के किसी भी कौने से उनलाइन करीच सकते हो फ्रॉम शॉप शॉप स इतना फेक रियाक्शन ची यार अब मेरे आँकों के सामने तू यह सब सजा रहा था तो काहे का ओरिजिनल रियाक्शन निकलेगा अब पूनी की गुंडी की तरब से आपको हैपी बड़ी दीदी अरे थैंक्यू वो गिफ्ट भी देगा वो तो केक खाने के बाद ही दूग अपनी ननत को इतनी महनत करते देख उसकी भाबी अपने आपको रोक नहीं पाई और सारे मॉम्बती को केक से उखाड के फेक देती है अबे अबे यह क्या अबे तेरा दिमाग ठीकाने है ना यह क्या कर रही तू केक काटने के बाद खुद नहीं खाते अपसगून माना जाता है समाज को क्या संदेश दे रही है तू अबे पागल पहले मैं चेक करती हूं खाके केक में जहर वगेरा तो नहीं है ना उसके बात तुम सबको खिलाओंगी तुम सबकी मुझे बहुत फिकर है इसलिए ये सब करना पड़ रहा है दोस्त हमेरी बेन कितनी दयालू है केक बहुत सही आजाओ तुट पड़ो गाईस लो ममी का कुछ गरबर नहीं इसमें लो भाबी आप भी खाले अरे सागू बहुत पतली हो गई हूँ मैं केक नहीं खा सकती आप भी खालेगा पागल नहीं नहीं तू मत खिला आज तेरा बड़े है पगली और तेरा भाई आज अपने हातों से केक खाएगा जाए अर्ब अच्छा अच्छा सोरी ये ले आहाँ लो पापा आप भी खालो केक वेसे भी बहुत पतले हो गए हो बेटा पतली तो भी कम नहीं है ले तू भी अरे पापा साधी नहीं हुई अभी ताए अडवान सपी बड़े विज कर सकते हैं लोग तो अडवान सदा स्वागन क्यों नहीं फाइनली घरवालों की गिफ्ट देने का सिलसिला सुरू हो जाता है बहुत किस्मत वाले हो तुम सब जो एसी बेटी मिली तुम सब को जो बस इस लाखो के हार से मान गई दूसरी कोई होती ना तो कैडबेरी सिल्क से नीचे बाती नहीं करती येलो ननत जी आपकी गिफ्ट अपनी जान जोखिम में डाल के आपके भाई का जेब काटके उस पेसो से लाई हो कुछ सीख भाई कुछ सीख भाई से अपनी ननत की खुसी के लिए उन्होंने अपनी जान जोखिम में डाल दिया तेरा गिफ्ट का है बे मेरा गिफ्ट जबाएगा ना तो इस सारे हीरे जबारत उसके सामने फीके पढ़ जाएंगे आँ क्या तेरी फेवरेट चीजे लाएँ मैं आँखे बंद कर ये रही पहली गिफ ये रही दूसरी ये रही तीसरी अभी भी खतम नहीं हुआ रुख जा ये रहा अखरी गिफ अब तू आँके खोल सकती है ओ माई गोड वाई सीरियसली बहुत क्यूट लग रहे है यार मुझे पक्का पता ये तुने कहां से मंगा है दीपा टॉइ स्टोर रावकले से राइट येस राइट दोस्तो आप भी ये मैड इन इंडिया होममेड प्यारे प्लसिस इंडिया के किसी भी कोने से मंगवा सकते हो कॉमेंट में आपको दीपा टॉइ स्टोर का डीटेल्स मिल जाएगा अरे बैन तेरी जिन्दिगी का सबसे बड़ा गिप्ट तुझे देना तो मैं भूली गया था ये ले खोल ये क्या चिट्टी विट्टी दे रहा है क्या खोल तो सही कुई मा अर्चा भीकारी लो लो ये लो ये लो हाँ ये पी लो ये खाओ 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 ये लो एपी बड़ दे गिफ्ट्स काई गिफ्ट्स ए बगवान सारे गरिब मेरे ही नसीब में मिले